नमस्कार दोस्तों, Electric vehicle से जुड़े नए अपडेट को लेकर हाजिर हूं मैं आपके पास। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आज की हमारी पहली खबर बेनेली के इलेक्ट्रिक स्कूटर की इंडिया लॉन्चिंग के साथ जुड़ी हुई है। बेनेली इंडिया के मैनेजिंग डायरेक्टर श्री विकास जी के द्वारा एक इंटरव्यू में बताया गया है कि बेनेली एक इलेक्ट्रिक स्कूटर को ईयर 2022 तक इंडिया में लॉन्च कर सकती है। उनके द्वारा इस इलेक्ट्रिक स्कूटर के बारे में कोई भी स्पेसिफिकेशन नहीं बताई गई है, लेकिन ये इलेक्ट्रिक स्कूटर प्रीमियम कैटेगरी में लॉन्च किया जाएगा, जिसमें मार्केट लीडिंग टेक्नोलॉजी को ऐड किया जा सकता है। अगली खबर फ्रांस की electric battery manufacturer company Force Power के साथ जुड़ी हुई है। फोर्स पावर फ्रांस की लीडिंग बैटरी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, जो बड़े ट्रकों, बसेस और मरीन वेसल के लिए इलेक्ट्रिक बैटरियों की मैन्युफैक्चरिंग करती है। ये कंपनी यूरोप, एशिया और नॉर्थ अमेरिका के लीडिंग वाहन निर्माता कंपनियों को बैटरीज की सप्लाई करती है। forsee power india की किसी कंपनी के साथ पार्टनरशिप करके इंडियन मार्केट में एंटर करने जा रही है। कंपनी भारत में सबसे पहले टू व्हीलर और थ्री व्हीलर को बैटरी पैक सप्लाई करेगी। अगले साल मार्च 2021 से फोर्स पावर भारत में काम करना शुरू कर देगी। सबसे पहले ये कंपनी अपनी मैन्युफैक्चरिंग को पुणे सिटी से शुरू करेगी। अगर मार्केट में Electric vehicle की डिमांड को ध्यान में रखें तो भविष्य में आने वाले काफ़ी सारे इलेक्ट्रिक फोर व्हीलर और टू व्हीलर के लिए फोर्स पावर अपनी बैटरी पैक प्रोवाइड करवा सकते हैं। हमारी आज की अगली खबर वोक्सवैगन बीटल की इलेक्ट्रिक मॉडिफिकेशन के साथ जुड़ी हुई है। आईआईटी दिल्ली के द्वारा 1948 की वोक्सवैगन बीटल को Electric vehicle में ट्रांसफॉर्म करने का शानदार काम किया गया है। इस विंटेज बीटल कार को इलेक्ट्रिक कार में कन्वर्ट करने के लिए इसके इंजन और थोड़े से कंपोनेंट को ही रिमूव किया गया है और इस बात का खास ख्याल रखा गया है कि ज़रूरत पड़ने पर इस इलेक्ट्रिक कार को आसानी से पेट्रोल कार में कन्वर्ट किया जा सके। आईआईटी दिल्ली के द्वारा लोगों को इलेक्ट्रिक कारों के प्रति जागरूक करने के लिए इस विंटेज कार को इलेक्ट्रिक कार में कन्वर्ट किया गया है। आजकल मार्केट में काफ़ी सारी कन्वर्जन किट अवेलेबल हैं। हम अपनी एग्जिस्टिंग कार को इलेक्ट्रिक कार में कन्वर्ट करके इसकी लाइफ को काफ़ी ज़्यादा लंबे समय तक बढ़ा सकते हैं। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और मेरी आने वाली वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।